कि हैलो गाइज कैसे में अच्छे होगा तो चलिए कुछ नहीं ट्रै करते हैं आज मैं जा रहे हूं साब दाना का बहुत ही टेस्टी और यम्मी रेस्पी ले करके आई हूं रात के लिए जो आप लोगो काफी पसंद गाई इसके लिए मैंने एक कटोरी साब दाना लिया जिस कर लिया है आप देख सकते हैं घी पगिल गया हुआ है इस तरह से आप इसे गर्म कर ले उसके बाद मैं आप इसी में डाल दे साब दाना जो मैंने ग्राइंड किया है उसे डाल करके अच्छे से धीमी फिलेम पर इसके चलाते रहें और मिलाए इसे अच्छे से इसका कलर च तेस्टी और यम्मी हो जाती है मैंने कास किसमीज भी लिये हैं और कुछ ड्राइफूट नारियल के बुरादे लिये हैं और और भी ड्राइफूट इसमें एड कर सकते हैं अपने इच्छाओं साथ बराबर से सब को मिलाते हुए चलाते रहें यहां देख सकते हैं मैंने य तोरी समगरी में मिक्स हो जाए अच्छे से यहां पर देख सकते हैं मैंने यहां पर मिक्स कर लिये हैं अब आप इसमें एक ग्लास डूध डाल दे जिससे अच्छे से पक जाए धीमा फ्लेम रखे या ध्यान में रखे इतना टेस्टी और यम्मी बनता है कि मैं क्या बता हूं सबसे लास्ट अपूरा टेन के हूं मैं मैं इसमें इसमें बूड़े डालूंगी आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुके हैं अब इसमें थोरे थोरे फ्लेम को बंद कर दे और उसके बाichen में इसमें हलके हलके डाल करके आप इसे मिक्स करें और पाच मिनिट के क्केस्ुष जो धरिक्क सब्सक्राइबلة ल Stephanie कर ले इस तरह से बराबर में जा सब्सक्परकर ले इसे अच्छा नढ़ दरोकेशे हैं और यह पात करना खाले लाँगे इस तरह से बराबर आपना की सहाथी इसे वर्फी का साइज देते जाएं, राबर से लंबे अकार में पहले कट करें, उसके बाद में इसे वर्फी का अकार दे, आप चाहें तो इसे लड़ू का भी अकार दे सकते हैं, आप जिस स्टेप में रखना चाहें इसे उस साइज में आप रखें, यहां देख सकते हैं, मैंने लड़ू का भी आकार दिया और वर्षी का भी दिया है आपको जो अच्छा लगे हो उसे आप यहाँ पर बनाईए और इंज्वाइ कीजिए और इस इस शिवरात्री आप इसे जरूर बनाए और मगवान को भोग लगा कैसा लगा मेरा वीडियो अगर आप लोग कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए थैंक यू धन्यवाद